मणिपुर में पिछले साल से ही हिंसा चल रही है। 15 महीनों से चल रहा संघर्ष कुछ ठंडा पड़ता नजर आ रहा था, लेकिन रविवार 31 अगस्त को स्थिति बिगड़ गई। मणिपुर के संघर्ष ने नया मोड़ तब लिया जब कुकी उग्रवादियों ने Meitei समुदाय के गांव पर बम हमला करने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया। 2 दिन में इम्फाल पश्चिम जिले में सेजम चिरांग और पास के कौतरक में 2 ड्रोन और बंदूक हमलों में 2 लोगों की मौत हुई, जबकि 12 अन्य घायल हो गए। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि ऐसा पहली बार हुआ जब हमले को अंजाम देने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया गया। इस हमले के बाद से उग्रवादियों की ताकत को लेकर चर्चा शुरू हो गई है। इस बीच मणिपुर के पुलिस महानिदेशक राजीव सिंह ने मंगलवार 2 सितंबर को कदंगबैन, कोटरुक और सेंजाम चिरांग सहित कांगचो पहाड़ी इलाकों में ड्रोन हमलों वाले स्थानों का दौरा किया। मणिपुर में दो समुदाय के बीच चल रहे संघर्ष में ड्रोन अटैक को एक बड़ा हमला माना जा रहा है। इसकी वजह यह है कि ड्रोन अटैक को एकदम से अंजाम नहीं दिया गया है, बल्कि पूरी प्लानिंग के साथ ड्रोन के जरिए गांव पर बम बरसाए गए हैं। ज्यादातर मौकों पर ड्रोन का इस्तेमाल गृह युद्ध और अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के आर पार हमला करने के लिए होता है। साल 2020 के कारबाख युद्ध के बाद ड्रोन से हमले का ट्रेंड चल रहा है। अमेरिका तो लंबे समय से ड्रोन अटैक का ही इस्तेमाल कर रहा है। ड्रोन अटैक से दोनों प्रतिद्वंदी गुटों के बीच तनाव भी बढ़ सकता है, क्योंकि अभी तक पारंपरिक हथियारों से चल रहा युद्ध अब आधुनिक हथियारों की तरफ मुड़ रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि अभी तक जो लोग हिंसा से बचे हुए थे वे भी अब इसकी चपेट में आ सकते हैं। सबसे बड़ा डर इस बात का है कि ड्रोन का इस्तेमाल भारतीय सीमा के पार से भी किया जा सकता है, जिसका फायदा उग्रवादी जरूर उठाना चाहेंगे। अगर ऐसा होता है तो उन्हें काबू करना मुश्किल हो सकता है। मणिपुर के डीजीपी ने ड्रोन हमलों के बाद कहा कि इसे रोकने के लिए हर संभव प्रयास किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ये नई चीज है और चीजें बिगड़ गई हैं, हम इसे बहुत गंभीरता से ले रहे हैं। हमने एनएसजी से बात की है तथा और भी एक्सपर्ट्स आ रहे हैं। हमने ड्रोन की गंभीरता से जांच करने के लिए एक समिति गठित की है। हम जल्द ही ड्रोन हमलों से निपटने के लिए साधन तलाशेंगे। हमारे पास ड्रोन से निपटने के लिए कुछ साधन हैं और हम उन्हें तैनात कर रहे हैं।